हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C21 plus Android mobile phone में आप जो है स्वाइप लॉक को कैसे सेट कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन पे, ठीक है। और ये swipe lock set करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी आपके मोबाइल फ़ोन में, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये सिक्योरिटी का। सिक्योरिटी पे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद सिक्योरिटी के इस पेज में आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन लॉक का, ठीक है। स्क्रीन लॉक पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज में ये स्वाइप का ऑप्शन मिल जाएगा, स्वाइप पे सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर ये आपका देख सकते हैं स्क्रीन लॉक के नीचे स्वाइप लिखा हुआ आ रहा है। तो इस तरीके से आपका ये swipe lock set हो जाता है आपके फ़ोन पे, ठीक है। अब ये swipe lock set होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी आपके मोबाइल फ़ोन में, ये बता देता हूँ। तो जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को लॉक करेंगे, ठीक है, फिर स्क्रीन को ऑन करेंगे तो इस तरीके से swipe lock लगा हुआ दिखाई देगा ये आपके फ़ोन पे, ठीक है। अब आपको इसे अनलॉक करने के लिए मोबाइल फ़ोन के बॉटम से आपको अपनी किसी भी एक उंगली को जो है स्लाइड करना है ऊपर की तरफ, तो आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा, ठीक है। तो ये swipe lock set होने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगा आपके Nokia C21 plus Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूँ आपके फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करना है और सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देता है, सर्च सेटिंग पे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है स्क्रीन लॉक, ठीक है। स्क्रीन लॉक यहाँ पे टाइप करना है तो आपको नीचे की साइड में ना स्क्रीन लॉक शो हो जाएगा ऑप्शन सिक्योरिटी के साथ लिखा हुआ, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं तो आपको यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक यहाँ पे करेंगे तो आपको नीचे की साइड इस तरीके से ये ऑप्शन शो नहीं होगा, ठीक है। तो स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखना है। तो चलिए वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर आपको ये स्क्रीन लॉक का ऑप्शन जब शो हो जाएगा नीचे तो इसे सिलेक्ट करना है। इससे होता क्या है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।